यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएँगे, जहाँ पर आपको प्लेलिस्ट पर क्लिक करना है, जिससे आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएँगे। आइए इंग्लिश पढ़ने के नियम के भाग 26 में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जी का ज और ग उच्चारण के नियम को देखेंगे और इनके एग्जाम्पल्स को पढ़कर प्रैक्टिस करेंगे। जी के मुख्यतः दो उच्चारण होते हैं, ज और ग। जी के दो उच्चारण ही आपको देखने को मिलते हैं, पहला है ज और दूसरा है ग। तो कहीं पर जी का उच्चारण ज होता है, कहीं पर ग होता है। जी के बाद में यदि ए ओ यू, जी के बाद में यदि ए ओ यू अथवा कोई व्यंजन है तो फिर जी को ग पढ़ते हैं। क्लियर कि जी के बाद में या तो ए दिखे या फिर जी के बाद ओ हो या फिर यू हो, तो हम वहाँ पे जी को ग पढ़ेंगे। जी को क्या पढ़ना है? ग। कब? जब आपको जी के बाद ए हो या ओ हो या फिर यू हो। जैसे यहाँ पे जी के बाद है ओ, इसलिए हम जी का उच्चारण यहाँ पे क्या करेंगे? ग। तो ये उच्चारण बनेगा आपका गो। उसी प्रकार यहाँ पे जी के बाद है ए, इसलिए इस जी का उच्चारण होगा यहाँ पे ग, तो इसका उच्चारण बनेगा आपका गेप। और यहाँ पे जी के बाद है यू, तो जी का उच्चारण यहाँ पे भी ग होगा, उच्चारण बनेगा आपका गन। तो दोहराइए, गो, गेप, गन। तो नियमानुसार यही है कि जी के बाद यदि ओ हो या फिर ए हो या फिर यू हो तो वहाँ पर हम जी का उच्चारण ग करते हैं। फिर नियम का एक पार्ट और है कि यदि जी के बाद क्या हो, कोई व्यंजन हो, जी के बाद कोई व्यंजन हो तो वहाँ पर भी हम जी का उच्चारण ग करते हैं। तो यहाँ पे जी का उच्चारण ग होगा तो जी आर का उच्चारण हो गया आपका ग्र, ए का उच्चारण ए और बी का उच्चारण ब, उच्चारण हुआ ग्रेब।
उसी प्रकार से यहाँ पे भी g का उच्चारण ग होगा, उच्चारण बन जाएगा इसका गेंग। आइए और एग्जाम्पल देखेंगे जहाँ हम g का उच्चारण ग करते हैं और प्रैक्टिस भी करेंगे। तो मेरे बोलने के बाद फिर से बोलिए, grab, gang, garden, gather, gauge, gasp, glare, glass, gold, grim, green, grip, gulf, mega, tingle, fungal, jungle, jingle, twig, swig, gain, goal, graph, grinder, grill, plague, यहाँ पे हम इतना उच्चारण करते हैं प्लेग, यू ई का उच्चारण नहीं करते हैं। तो इसे हम पढ़ते हैं plague, blog, slogan, agree, beg, ignore, goat. अब कुछ ऐसे शब्द होते हैं जहां पे डबल जी के बाद यदि कोई भी अक्षर हो, डबल जी के बाद में यदि कोई भी अक्षर हो तो जी का उच्चारण हम ग करते हैं। यदि आपको किसी शब्द में डबल जी दिखे और उसके बाद में कोई भी अक्षर दिखे तो वहां पर हम जी का उच्चारण भी ग करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आपको डबल जी दिख रहा है और उसके बाद में है अक्षर ई, तो नियमानुसार यही है कि यदि डबल जी हो उसके बाद में कोई अक्षर हो तो वहां पे हम दोनों जी का उच्चारण करते हैं ग। तो उच्चारण बनेगा इसका बी, ग और ई आर का र, उच्चारण हुआ बिगर। क्लियर है नियम? उसी प्रकार ट्रिगर, तो दोहराए bigger, trigger, swagger, dagger, jagged, ragged, rugged, hugged, scraggy, saggy. अब नियम नंबर दो, जिसके अनुसार जी के बाद यदि ई आई वाई हो तो जी को हम ज पढ़ते हैं। जी के बाद क्या होना चाहिए? ई या फिर आई या फिर वाई, तो वहां पर हम जी का उच्चारण क्या करेंगे? ज। जैसे इस शब्द में जी है और उसके बाद में है आपका ई, इसलिए यहाँ पे हम जी का उच्चारण क्या करेंगे? ज। और ए का उच्चारण ए तो हो जाएगा ये एज। क्या उच्चारण होगा? एज। उसी प्रकार यहाँ पे जी के बाद है वाई, इसलिए इस जी का उच्चारण होगा आपका ज, इसलिए इसे हम पढ़ेंगे एनर्जी। इस शब्द में भी जी के बाद है आपका आई, इसलिए यहाँ पे जी को हम पढ़ेंगे ज, तो उच्चारण बनेगा इसका इंजन। तो नियम क्लियर है कि यदि जी के बाद ई हो या जी के बाद वाई हो या जी के बाद आई हो तो हम जी को ज पढ़ते हैं। तो आगे के एग्जाम्पल में भी हम जी को ज पढ़ेंगे और प्रैक्टिस करेंगे। Angel, change, fringe, hinge, digit, gem, germ, jail, gender, gentleman, urge, verge, surge, charge, large, gist, wager, pager, strange, giant, ginger. यहाँ पर दो जी है और इस जी के बाद आई है और इस जी के बाद ई है, जो नियमानुसार जी का उच्चारण यहाँ पे हम ज कर रहे हैं। तो उच्चारण बन रहा है जिंजर। रिफ्यूज, जिम, ब्रिज। यहाँ पे डी का उच्चारण हम नहीं करते हैं, इसको उच्चारण करते हैं ब्रिज। मैसेज, पैसेंजर, प्रिविलेज। तो ये था जी को ज पढ़ने का नियम, परंतु कुछ अपवाद ऐसे भी है जहां पर हम ज न पढ़ के उसको पढ़ते हैं ग। तो देखिए, जो पिछला नियम हमने देखा उसके अनुसार जी के बाद यदि ई आई वाई हो तो जी को ज पढ़ते हैं, लेकिन कुछ अपवाद है जहां हम जी का उच्चारण ग करते हैं। तो नियमानुसार जी के बाद यदि ई आई वाई हो तो जी को ज पढ़ना है, परंतु कुछ ऐसे अपवाद शब्द है जहां पे जी को ज न पढ़ के हमको क्या पढ़ना है, जी को ग। जी को क्या पढ़ना है वहां पे, ग। तो आइए कौन से अपवाद है जहां हम जी को ग पढ़ेंगे ज के बजाय। तो यहाँ पे है जी और जी के बाद है आई, तो नियमानुसार जी का उच्चारण क्या होना चाहिए आपका, ज, परंतु ये अपवाद है इसलिए यहाँ पे ज न होके इसका उच्चारण होगा यहाँ पे ग। तो इसे हम पढ़ेंगे बिगिन। क्या पढ़ेंगे, बिगिन। उसी प्रकार ये भी शब्द है जहां पे हम जी को ज के बजाय ग पढ़ेंगे। इसे हम पढ़ेंगे गीजर। पानी गर्म करने का जो होता है उसे हम गीजर कहते हैं, उसकी स्पेलिंग ये है। तो बोलिए begin, geyser, gear, hunger, finger, linger, gift, girl, Gate, girth, give, target, together, gynaecology, gynaecology. तो इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को दोबारा देखिए, दोबारा प्रैक्टिस कीजिए और इंग्लिश पढ़ना सीखते रहिए। आपको यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके वीडियो को लाइक करें, यहाँ क्लिक करके शेयर करें, आप भी सीखें, सभी सीखें। और आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाले बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आने वाले नए वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप इंग्लिश सीखते रहेंगे। Thank you for watching this video.